हेलो बेटा।
हेलो।
बेटा मैं अब आपसे आपके हिंदी के प्रश्न उत्तर सुनूंगा।
हम्म,
क्या आप तैयार हो?
तैयार हूँ।
ठीक है बेटा, तो मैं शुरू करता हूँ। पहला क्वेश्चन, दादी ने अंशु को मम्मी पापा के साथ गांव जाने के लिए क्यों कहा?
दादी ने अंशु को उसके मम्मी पापा के साथ गांव आ जाने के लिए इसलिए कहा क्योंकि गांव के खुले वातावरण में कोरोना का ज्यादा असर नहीं था।
अगला प्रश्न, कोरोना से बचाव के लिए अंशु क्या क्या करती है?
कोरोना से बचाव के लिए वह आयुर्वेदिक काढ़ा पीती है, वह व्यायाम करती है, मास्क व सैनिटाइजर का प्रयोग करती है।
अंशु ने ईमेल पर क्या भेजा और क्यों?
अंशु ने ईमेल पर कुछ तस्वीरें और वीडियो भेजी ताकि दादी जी को चिंता न हो।
वेरी गुड। अगला प्रश्न, हमें अपने बड़े बुजुर्गों की बातें क्यों माननी चाहिए?
हमें अपने बड़े बुजुर्गों की बातें इसलिए माननी चाहिए क्योंकि वह हमें सही राह दिखाते हैं तथा अच्छे बुरे की पहचान करवाते हैं।
ठीक है बेटा। अगला प्रश्न, भालू सलील का पीछा क्यों कर रहे थे?
सलील जानवरों को सताता था तो भालू उसे पकड़कर शेर के सामने पेश करना चाहते थे।
अगला प्रश्न, गरनाई मछली अन्य मछलियों से अलग कैसे थी?
गरनाड में मछली अन्य अन्य मछलियों से अलग इसलिए है क्योंकि वह जमीन पर चल सकती थी, पानी में तैर सकती थी तथा हवा में उड़ सकती थी।
वेरी गुड। चमगादड़ ने मनुष्य को नकलची क्यों कहा?
चमगादड़ ने कहा, मैं एक विशेष प्रकार के अल्ट्रासाउंड तरंगे छोड़ता हूँ जो सामने पड़ने वाली चीजों से टकराकर वापस लौट आ, लौट आती है। मेरी इसी विशेषता से प्रभावित होकर तुमने राडार बनाया, इसलिए चमगादड़ ने मनुष्य को नकलची कहा।
ठीक है बेटा। अगला प्रश्न, सलील ने क्या संकल्प लिया?
सलील ने जानवरों को ना सताने का संकल्प लिया।
कोयल हमें क्या सिखाती है? इस गुण के क्या लाभ हैं?
कोयल हमें मीठा बोलना सिखाती है। इस गुण से सभी प्रसन्न होते हैं। इस गुण से हम अपने शत्रु शत्रु को अपना मित्र भी बना सकते हैं।
फटफट की आवाज पर क्या हुआ?
फटफट की आवाज होने पर अंडा फूट गया।
इल्ली के पेट में दर्द क्यों हुआ?
अधिक खाना खाने की वजह से इल्ली के पेट में दर्द हुआ।
ककून से कौन बाहर आया?
कुकून से तितली बाहर आई।
लंबे प्रयास के बाद इल्ली तितली बनती है। प्रयास करना आपके लिए कितना जरूरी है?
निरंतर प्रयास करने से हमें सफलता मिलती है। प्रयास करने से हम कठिन से कठिन काम आसानी से पूरा कर लेते हैं।
शेर ने कुएँ में क्या देखा?
शेर ने कुएँ में अपने जैसा एक दूसरा शेर देखा।
खरगोश ने शेर से बचने के लिए क्या किया?
खरगोश ने शेर से बचने के लिए उसकी बुद्धि का प्रयोग किया। वह उसके पास गया और कहा कि कुएँ के पास एक दूसरा शेर है जो जंगल का राजा बनना चाहता है।
शेर ने कुएँ में छलांग क्यों लगाई?
शेर ने कुएँ में अपनी परछाई को दूसरा शेर दूसरा शेर समझकर उसे सबक सिखाने के लिए छलांग लगाई।
खरगोश ने बुद्धि बल से अपनी जान बचाई। आप बुद्धि बल से क्या कर सकते हैं?
हम बुद्धि बल से कठिन से कठिन काम भी आसानी से कर लेते हैं। मुसीबत आने पर हम अपनी व अपने मित्र की भी मदद कर सकते हैं।
आसपास के फूल पौधे देखकर गुलाब ने क्या सोचा?
आसपास के फूल पौधों को देखकर गुलाब ने यह सोचा कि मैं कितना नासमझ हूँ, इतनी सुगंध का स्वामी हूँ और यहाँ ज़मीन में गड़ा हूँ। मुझे तो घूम घूम कर लोगों में अपनी सुंदरता व खुशबू बिखेरनी चाहिए ताकि सब लोग मेरी प्रशंसा करें।
हवा ने गुलाब को क्या समझाया?
हवा ने गुलाब को यह समझाया कि तुम सच सच में सुंदर हो, लेकिन अगर तुम ज, ज, ज़मीन से अलग हो जाओगे तो तुम मर जाओगे।
मिट्टी से अलग होने के थोड़ी देर बाद गुलाब का पौधा कैसा हो गया?
मिट्टी से अलग होने के थोड़ी देर बाद गुल गुलाब का पौधा मुरझा गया, उसकी पत्तियाँ सूखने लगी तथा उसको अपने अंदर कमज़ोरी महसूस होने लगी।
गुलाब के पौधे ने किससे क्षमा मांगी?
गुलाब के पौधे ने हवा से क्षमा मांगी।
अपने घर परिवार से जुड़े रहना क्यों ज़रूरी है?
घर परिवार में रहकर हम एक दूसरे के सुख दुख को बांट सकते हैं। मुसीबत आने पर अपने ही हमारा साथ देते हैं।
माली ने गुलाब के पौधे का क्या किया?
माली ने गुलाब के पौधे को ज़मीन में गाड़ कर उसे उसकी पत्ती पर पानी डालकर उसे जीवन दान दिया।
अंशु ने दादी जी को तस्वीरें और वीडियो क्यों भेजी?
अंशु ने दादी जी को तस्वीरें और वीडियो इसलिए भेजी ताकि दादी जी को चिंता ना हो।
दादी ने पोती को पत्र क्यों लिखा?
दादी ने अंशु को उसकी कुशलता जानने के लिए पत्र लिखा।
अंशु कहाँ रहती है?
अंशु मुंबई में रहती है।
अंशु को दादी जी की बात मानकर गाँव आ जाना चाहिए था या उस समय मुंबई में ही रहना सही था?
अंशु को दादी की बात न मानकर मुंबई में रहना ही सही था, क्योंकि क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह जाने संभव नहीं था तथा कोरोना कोरोना हो कोरोना का ज़्यादा असर भी था।
जानवर तैश में क्यों आ गए?
जी जानवर तैश में जानवर तैश में इसलिए आगे जान सलील की तुच्छ बातें सुनकर जानवर तैश में आ गए।
वेरी गुड कौन कौन से जानवरों ने अपनी विशेषता बताई?
चमगादड़ चमगादड़, चीता, कबूतर गिरगिट,
गर
गरनार्ड मछली, नहीं, करनार्ड मछ
गरनाई मछली। अच्छा। गिरगिट की खूबियाँ बताइए।
गिरगिट अपना रंग बदल सकता है। वह एक ही समय में अलग अलग दिशाओं में देख सकता है।
अंडा कहाँ पड़ा था?
पत्ते पर
इल्ली ने तीसरे दिन क्या किया?
इल्ली ने तीसरे दिन न,
तीन।
तीन आलू बुखारे खाए।
तितली कैसी लग रही थी?
तितली बहुत सुंदर लग रही थी।
जानवर शेर से क्यों डरते थे?
जानवर शेर से इसलिए डरते थे क्योंकि वह उस क्योंकि वह जानवरों को एक एक करके अपने पास बुलाकर उन्हें अपना भोजन बनाता था।
शेर गुस्से में कुएँ पर क्यों पहुँचा?
शेर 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 गुस्से में कुएँ पर इसलिए पहुँचा क्योंकि शेर शेर खरगोश की बातें सुनकर शेर कुएँ तक पहुँचा।
और वह वहाँ पर क्या करना चाहता था?
वहाँ पर वो उस शेर को सबक सिखाना चाहता था।
दूसरे शेर को। खरगोश की जगह आप होते तो क्या करते?
खरगोश की जगह मैं होता तो अपनी बुद्धि का प्रयोग करता।
कली किस पौधे पर दिखाई पड़ी?
गुलाब के पौधे पर
अपनी परछाई देखकर गुलाब ने क्या सोचा?
अपनी परछाई को देखकर गुलाब ने यह सोचा, मैं कितना समझ और इतनी सुगंध का स्वामी होकर भी मैं यहाँ ज़मीन में खड़ा हूँ।
गुलाब ने हवा से क्या प्रार्थना की?
गुलाब ने हवा से यह प्रार्थना की, वह ज़्यादा तेज चले जिससे वह गुलाब का पौधा ज़मीन से अलग हो जाए।
ओके बेटा that's all about your question answer.
Okay, thank you.